नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का Vishwas farm के यूट्यूब चैनल पर। किसान भाइयों, आज हमारे धान का जो उम्र हो रहा है वो तैंतीस दिन हो रहा है। तो इस स्टेज में कौन से फंगिसाइड और कौन से इंसेक्टिसाइड का छिड़काव करना बहुत ही ज़रूरी है, कहें तो अनिवार्य है किसान भाइयों, क्योंकि अगर इस छिड़काव को आप नहीं करोगे तो आपके धान को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। यहाँ पर जो कुछ दवाइयाँ आप देख रहे हैं, मैं इसका डिटेल आप लोग को आगे देता हूँ और अभी मैं इसमें छिड़काव कर रहा हूँ। किसान भाइयों, जब भी हमारा धान 26 से 30 दिन के होते हैं तब उसमें जो स्टेम बोरर है वो लगने शुरू हो जाते हैं और कुछ और भी उड़ने वाले कीट लगते हैं जिसको हमारे यहाँ के क्षेत्र में माहो बोलते हैं। तो जो पत्तियों के रस चूस लेते हैं और धान की पत्तियों पर ब्लास्ट की बीमारी लगनी शुरू होती है। ब्लास्ट जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये देखिए, ये थोड़ा सा ये लाल लाल सा धब्बा पत्तियों में दिखना शुरू होता है। ये बिल्कुल शुरुआती स्टेज होता है। बहुत ध्यान से जो किसान भाई देखेंगे उनके खेतों में दिखेगा ये। और जैसे कि मैंने कहा 26 से 30 दिन होने पर ही यह दिखना शुरू होता है। तो उस समय अगर आप दवाइयों का छिड़काव कर देते हो फंगिसाइड का, तो आपको ये वाली समस्या देखने को नहीं मिलेगी। और जो लीफ फोल्डर होता है, यहाँ पर एक लीफ फोल्डर मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ। ये देखिए, ये इसके अंदर इल्ली होते हैं। तो इस तरह की जो कीट होते हैं ये सब भी मर जाते हैं। यहाँ पर हम लोग दवाइयों को देख लेते हैं। किसान भाइयों, मैं अपने अनुभव पर आधारित वीडियोज़ ही चैनल पर अपलोड करता हूँ, इसलिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को दूसरे किसान भाइयों तक भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको सही और सटीक जानकारी मिले और इसका फ़ायदा उनको हो सके। सबसे पहले नंबर पे आप यहाँ पर देख सकते हैं फिप्रोनिल 5% EC। ये मैंने इफ़ो बाज़ार से ऑर्डर किया है, आप ये देख रहे हैं इफ़ो कंपनी का है। ये एक लीटर का है और इसका जो कीमत है नौ सौ रुपये है। दो से तीन एम एल आपको प्रति लीटर पानी में घोल करके इसका छिड़काव करना है। आपका खर्च जो आएगा करीब छत्तीस रुपये प्रति बीस लीटर वाले टंकी का खर्च आएगा। ये बहुत ही ज़रूरी है, इससे लगभग सभी प्रकार के कीट कंट्रोल हो जाएंगे। आप यहाँ पर साइड में जो फ़ोटो देख रहे हैं इसके बारे में मैंने डिटेल यहाँ पर लिख के दिया है, क्या फार्मूला है, क्या डोज है और क्या कौन-कौन से कीटों पर यह काम करेगी।
तो इसको आपको लेना ही है। उसके बाद में आपको एक फंगिसाइड लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर ये वाला लिया हूँ, आइसोप्रोथियोलेन 40% EC। ये जो सिस्टेमिक फंगिसाइड है, जो मैंने अभी कहा कि धान में जो ब्लास्ट बीमारी लगती है उसको कंट्रोल करता है। इसको 300 ml प्रति एकड़ में आपको छिड़काव करना है। ये 500 ml का जो बॉटल है आपको 280 रुपये में मिलेगा। इसका जो 20 लीटर के टंकी का खर्च आएगा 22 रुपये के आसपास आएगा। और प्रति जो आपका लीटर है, प्रति लीटर में, प्रति लीटर पानी में आपको 2 से ढाई एम एल इसको आपको डालना है। और बाकी डिटेल आप यहाँ पे साइड के पोस्टर में भी देख रहे हैं, ये आपको लेना है। या फिर आपको ये वाली फार्मूला आप ले सकते हो, जिसमें कि आप देख सकते हैं Hexaconazole 5% and validamycin 2.5% SC है। ये फंगिसाइड के साथ साथ बैक्टीरिसाइड भी है, सिस्टमिक फंगिसाइड है। ये देख सकते हैं विलवर्न कंपनी का वेलेक्स्ट्रा नाम से आता है। इसका जो है आपको 40 एम एल प्रति 20 लीटर पानी में आपको घोल करके छिड़काव करना है। 250 एम एल का कीमत 300 से 350 रुपये के आसपास में आपको मिलेगा। या फिर आप लोग सिर्फ हेक्साकोनाजोल 5% EC को भी ले सकते हैं, जो कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो ये दो तीन फार्मूला है, कॉम्बिनेशन है फंगिसाइड के, इसका आप चयन कर सकते हैं और बाकी इंसेक्टिसाइड आपको इसी को लेना है। तो फंगस और कीट दोनों ही कंट्रोल हो। किसान भाइयों, साथ में आपको एक अच्छा सा चिपकू लेना है, जो कि धान के पत्तों में दवाइयों को अच्छे से चिपका देती है। मैं इस ऑर्गेनेटी का इस्तेमाल करता हूँ। आप जो भी इस्तेमाल करते हैं, जो भी आपके पास चिपकू है, अगर है तो आप उसका, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर कोई अच्छी कंपनी का आप चिपकू ज़रूर लीजिए, क्योंकि बरसात का समय है, धान की पत्तियाँ हैं, तो चिपकू की ज़रूरत पड़ेगी। अगर इस्तेमाल कर पाएंगे तो अच्छा रहेगा। तो यह जानकारी थी किसान भाइयों कि 26 से 30 दिन, बिल्कुल आप जब धान रोपाई करते हैं डेट नोट करके रखिए, और 26 से 30 दिन में आपको खेत में कीड़े दिखे ना दिखे, आप मेरा सलाह यही होगा कि आप इसका छिड़काव ज़रूर कर दें। आने वाली जो भी समस्याएं हैं उससे आपके धान सुरक्षित रहेंगे, क्योंकि जब परेशानी शुरू हो जाती है खेत में और दिखने लगता है तो तब तक बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका होता है। उससे पहले ही ये डेट वाइज आप इसको नोटिस कर लीजिए, आप इसको कर दीजिएगा। और इससे पहला, इससे पिछला छिड़काव जो है 10 से 12 दिन में होता है, इंसेक्टिसाइड का छिड़काव होता है। उसका वीडियो मैं बना चुका हूँ, उसका वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे दे दूँगा, आप उसको देख लीजिएगा। और मैं आप लोगों को आगे की जानकारी के लिए बता दूं कि यहाँ पर हम लोगों ने 7 किस्मों के धानों की रोपाई की हुई है। ये आप देख सकते हैं पूरे खेत में हमारे, और सभी बेस्ट किस्म के धान है। इसमें से कौन सा सबसे अच्छा उत्पादन देगा, इसका फाइनल रिव्यू मैं आप लोगों के सामने लाऊंगा आने वाले समय में, जब धान की कटाई कंप्लीट हो जाएगी लगभग नवंबर के आसपास।
और इससे संबंधित सारी वीडियोस हम लोगों ने पहले अपलोड कर चुकी है चैनल पर। उन सभी वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां पर जा कर के देख सकते हैं कौन से धानों का हम लोगों ने चयन किया हुआ है और अपना सजेशन भी दे सकते हैं कि अगले वर्ष हम कौन से धानों का जो है डेमो करें और उत्पादन का जांच करें। तो उम्मीद है कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी किसान भाइयों के लिए हेल्पफुल होगी और आने वाले समय में सभी किसान भाइयों तक यह वीडियो पहुंचेगी और उनके नॉलेज में वृद्धि होगी और वो इस सही जानकारी का इस्तेमाल करके अपने उत्पादन में वृद्धि कर पाएंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं और भी अच्छी जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।